नमस्कार दोस्तों, मैं रुद्र और फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का Stock Analyser चैनल पे। दोस्तों, हम आज के इस वीडियो में इंफ्रा स्पेस के एक out performing stock HG infra engineering के ऊपर डिटेल में एनालिसिस करेंगे और एक साल का कितना टारगेट हो सकता है उसके ऊपर भी डिटेल में एनालिसिस करेंगे। दोस्तों, वीडियो के शुरू में बता दूं, ये कंपनी पिछले दो महीने में पाँच छः ऑर्डर जीत चुका है। सिर्फ दो दिन पहले फर्स्ट नवंबर को ये एन एच ए आई यानी कि national highway authority of India की तरफ से हज़ार करोड़ के भी ज़्यादा का एक कॉन्ट्रैक्ट जीता है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये शेयर आगे आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा आउट परफॉर्म करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, पिछले एक साल में ये कंपनी लगभग चार गुना रिटर्न दे चुका है। अगर आप एक साल पहले दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते इस स्टॉक में, अब तक आपका पैसा चालीस हज़ार के भी ज़्यादा हो गया होता। तो आप इससे समझ सकते हैं कितना स्ट्रांग मोमेंटम में है चल रहा है अभी ये स्टॉक। दोस्तों, तो चलिए अब बात करते हैं इसके फंडामेंटल्स के ऊपर। तो आप देख सकते हैं 2017, 18, 19, 20 और 21 का रेवेन्यू लगातार बढ़ता जा रहा है। हज़ार करोड़, फिर 1400 करोड़, फिर 2000 करोड़, फिर 2200 करोड़ और इस बार 2021 में 2600 करोड़ के भी ज़्यादा अभी तक दे चुका है कंपनी अपने रेवेन्यू में। दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं 2017 में कंपनी का 50 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। 2018 में ये 80 करोड़ के ऊपर गया, 2019 में 120 करोड़ के ऊपर गया, 2020 में ये 170 करोड़ के आसपास गया और 2021 में देखिए 236 करोड़ के आसपास। आप देखिए साल दर साल बहुत ही बढ़िया इंप्रूवमेंट हो रहा है कंपनी के नेट प्रॉफिट में। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं अर्निंग पर शेयर के ऊपर। तो आप देख सकते हैं 2017 में ये लगभग 10 के आसपास था, फिर बढ़ के 2018 में लगभग साढ़े पंद्रह के आसपास गया, फिर 2019 में 20 के आसपास गया, 2020 में 25 के आसपास गया, 2021 में 36 के भी ऊपर चला गया। तो अर्निंग पर शेयर भी बहुत ही बढ़िया है। तो अगर आप इस स्टॉक में अपना पैसा डालते हो तो ये लगातार ग्रो करता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी के ऊपर। 2017 में ये 30 के आसपास था, 18 में थोड़ा घटा 15 के आसपास, 2019 में ये 19 के आसपास था, 2020 में ये 20 के आसपास और 2021 में ये 22 के आसपास। मतलब पिछले चार साल से ये भी लगातार बढ़ रहा है। तो अगर आप इस शेयर को देखें तो अच्छा रिटर्न दे रहा है अपने इक्विटी पे। चलिए दोस्तों, अब फंडामेंटल एनालिसिस के सबसे क्रिटिकल पार्ट में चलते हैं। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो, मतलब कंपनी का डेट कितना है। तो आप देख सकते हैं कंपनी का डेट 2017 से 2021 तक एक के नीचे है। 2017 में ये लगभग 0.9 था, फिर 0.5 हुआ, फिर घटा 0.3 हुआ और यह थोड़ा अब बढ़ा है 0.49 2020 में और 0.65 2021 में। एक इंफ्रा स्पेस का कंपनी होने के बावजूद भी कंपनी के मैनेजमेंट ने बहुत ही बढ़िया तरीके से डेट टू इक्विटी रेशियो को मैनेज किया है। वन के नीचे है, मतलब बहुत ही बढ़िया परफॉर्म कर रहा है कंपनी।
दोस्तों चलिए अब बात करते हैं टेक्निकल्स की ओर। टेक्निकल एनालिसिस में पहले बात करते हैं कंपनी का रिटर्न के ऊपर। तो आप देख सकते हैं पिछले एक हफ्ते में मार्केट बहुत ही वॉलेटाइल था, इसीलिए हल्का सा नेगेटिव रिटर्न है लगभग दो के आसपास। एक महीने में 19% का बहुत ही बढ़िया रिटर्न है, तीन महीने में बयालीस परसेंट का बहुत ही बढ़िया रिटर्न है और इस साल नवंबर महीने तक दो सौ बासठ परसेंट से भी ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है। अब इससे समझ सकते हैं कितना बढ़िया मोमेंटम चल रहा है कंपनी का भी। पिछले एक साल में 340 परसेंट का रिटर्न दिया है और तीन साल में दो सौ चौहत्तर परसेंट का। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कंपनी बहुत ही ज़्यादा बुलिश है। दोस्तों चलिए आप बात करते हैं कंपनी के वॉल्यूम के ऊपर, यानी कि वॉल्यूम एनालिसिस के ऊपर। तो आप देख सकते हैं कल चार लाख के आसपास वॉल्यूम बना है कंपनी के स्टॉक का, उसमें से दो लाख डिलीवरी हुआ है। बहुत ही बढ़िया और हेल्दी रेशियो है। एक हफ्ते का अगर आप एवरेज देखो तो दो लाख में से लगभग एक लाख के आसपास डिलीवरी हुआ है और अगर एक मंथ का एवरेज देखो तो ये भी लगभग पचास परसेंट के आसपास ही है, दो लाख में से एक लाख डिलीवरी। मतलब सोच के देखिए सौ लोग अगर खरीद रहा है इंटरडे में, पचास लोग डिलीवरी ले रहे हैं। ये बहुत ही हेल्दी रेशियो है और बहुत ही पॉजिटिव मोमेंटम शो कर रहा है, यानी कि लोग इस शेयर में लॉन्ग पोजीशंस बना रहे हैं। दोस्तों चलिए अब बात करते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न एनालिसिस के ऊपर। तो आप देख सकते हैं कंपनी का बहुत ही बड़ा एक हिस्सा कंपनी का प्रोमोटर के पास है, लगभग पचहत्तर परसेंट के आसपास। उसके बाद दो परसेंट के आसपास एफ I के पास है, साढ़े चौदह परसेंट के ऊपर का हिस्सेदारी डी I के पास है और लगभग साढ़े आठ परसेंट से भी ज़्यादा का हिस्सेदारी रिटेलर्स की है। दोस्तों अगर आप प्रोमोटर की हिस्सेदारी देखो पिछले कुछ क्वार्टर में सितंबर 2020 से सितंबर 2021 आते आते थोड़ा सा कंपनी के प्रोमोटर ने अपना हिस्सेदारी बढ़ाया है, लगभग पॉइंट फाइव जीरो परसेंट का। दोस्तों अगर आप एफ I I का होल्डिंग डेटा देखो, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही पॉजिटिव उछाल आया है इसमें। सितंबर 2020 में जो 0.5 पे था, जून 2021 तक जो 0.47 पे आ गया था, वो बढ़ के 2021 के सितंबर क्वार्टर में दो के भी ऊपर चला गया है। तो यानी कि पाँच गुना बढ़ा है अपना हिस्सेदारी। दोस्तों डी I ने थोड़ा सा हिस्सेदारी अपना घटाया है। सितंबर 2020 में ये 19 के ऊपर था और अब सितंबर 2021 में 14 के ऊपर है। दोस्तों अगर आप रिटेलर्स की हिस्सेदारी देखो तो सितंबर 2020 में ये लगभग 6 के आसपास था और ये बढ़ के अभी साढ़े आठ के भी ऊपर चला गया है। तो रिटेलर्स लगातार इस शेयर में अपना निवेश बढ़ा रहे हैं, ये भी एक हेल्दी साइन है। दोस्तों चलिए बात करते हैं अभी कंपनी के रिसेंट जो प्रोजेक्ट्स कंपनी ने जीते हैं उसके ऊपर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे डेट साफ साफ लिखा हुआ है दो नवंबर 2021 का, और कंपनी ने ये अपना ऑफिशियल लेटर बीएसई के वेबसाइट पे दिया हुआ है, तो अगर आप चाहें तो वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। कंपनी ने 1400 करोड़ के आसपास का National Highway Authority of India का एक प्रोजेक्ट बिड जीता है, जो एनएचएआई ने लगभग साढ़े सोलह सौ करोड़ के आसपास दिया था। तो कंपनी ने अपना एफिशिएंट मैनेजमेंट का यहाँ पे भी बहुत ही बढ़िया नमूना दिखाया है। कंपनी ने सिर्फ 1400 करोड़ में ये प्रोजेक्ट बिड जीत लिया है। दोस्तों, ये और एक ऑफिशियल लेटर है जहाँ पे कंपनी ने दो और प्रोजेक्ट जीता है एनएचएआई के तरफ से, और यहाँ पे आप देख सकते हैं डेट दिया हुआ है 26 अक्टूबर 2021 का। यहाँ पे कंपनी ने एक 1500 करोड़ के आसपास का प्रोजेक्ट जीता है और एक 1123 करोड़ के आसपास। तो आप कह सकते हैं लगभग 2600 करोड़ के भी ज़्यादा का प्रोजेक्ट जीता है सिर्फ इसी डेट पे 26 अक्टूबर को। और आपको याद रखना पड़ेगा कंपनी का जो वैल्यूएशन है यानी कि मार्केट कैप है वो 5000 करोड़ के आसपास का है। तो आप सोच के देखिए, एक 5000 करोड़ के आसपास का कंपनी 3000 करोड़ के ऊपर का भी प्रोजेक्ट सिर्फ कुछ ही दिन में जीतता है, तो कितना बढ़िया और कितना पॉजिटिव बात है ये। दोस्तों, ये भी एक ऑफिशियल लेटर है जो कंपनी ने 15 सितंबर 2021 को बीएसई को भेजा था, और यहाँ पे भी कंपनी ने दो प्रोजेक्ट जीते हैं एनएचएआई के तरफ से, एक 772 करोड़ का और एक 637 करोड़ का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल डेट है 15 सितंबर का। दोस्तों, ये एक और ऑफिशियल लेटर है 14 सितंबर 2021 का, और यहाँ पे कंपनी ने राजस्थान पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से 450 करोड़ के आसपास का एक प्रोजेक्ट जीता है। तो अगर आप सोच के देखिए तो एक कंपनी पिछले सिर्फ दो महीने में साढ़े छः हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का प्रोजेक्ट जीता है और कंपनी का मार्केट कैप है पाँच हज़ार करोड़ के ऊपर का। तो आप सोच के देखिए आने वाले दिनों में कितना बढ़िया रिटर्न ये देने वाला है। और यहाँ पे आप समझ सकते हैं एफ I I's ने क्यों अपना हिस्सेदारी अचानक से दो परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ाया है। तो मैं आपको यहाँ पे साफ-साफ एक बात कहना चाहता हूँ कि मुझे ऐसा लग रहा है मेरे अपने तीन साल के एक्सपीरियंस से, ये कंपनी पिछले कुछ महीने में जितना प्रोजेक्ट जीता है इससे कंपनी का बहुत ही हेल्दी कैश फ्लो आने वाला है आगे आने वाले दिनों में। और कंपनी का शेयर मुझे लग रहा है पंद्रह सौ के ऊपर चला जाएगा एक साल के अंदर। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगे हो। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अगर आपको इसी चैनल पे आगे भी चाहिए तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। और यहीं पे ख़त्म करते हैं हमारा आज का वीडियो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.